So now bank of Maharashtra limited, अब देखिए पैंसठ रुपये सत्तर पैसे का प्राइस है और यहाँ पर अब हम आ चुके हैं 52 वीक हाई के अराउंड और सिर्फ और सिर्फ चार रुपए की ही दूरी रह चुकी है 52 वीक हाई आने में। तो अभी अगर आप देखेंगे जबरदस्त प्रदर्शन है, हंड्रेड रुपए के अंडर में जितने भी आपके पीएसयू बैंक स्टॉक हैं सब में से बेहतरीन क्वालिटी है और स्टॉक अब 52 वीक हाई के अराउंड आ चुका है। यही एक क्वालिटी बता रहा है, ये स्ट्रॉन्गनेस बता रहा है स्टॉक की कि कितना यहाँ पर जो है एक गुड पेडिग्री आपके हाथ में। इसके साथ साथ बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अलावा अगर आप देखें केनरा बैंक लिमिटेड स्प्लिट होने से पहले आप देखेंगे 614, ये भी अपने ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहा है, ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहा है। तो दोनों ही बैंकिंग जिसके ऊपर हम लगातार कवर करते आए हैं, दोनों ही बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए। तो अभी देखिए बहुत ही क्रिटिकल प्लेस पर आ चुके हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अंदर। आप सोचेंगे कि यहाँ पर क्या दिख रहा है चार्ट के अंदर, वन ईयर कैंडलस्टिक चार्ट है और हम आ चुके हैं 2011 2013 के लेवल्स पर। जी हाँ, और इनको निकालना काफ़ी क्रिटिकल है और ये अगर निकलते हैं डेफिनेटली आपके सामने हंड्रेड रुपये रखा है, यानी कि तीन डिजिट का यहाँ पर जो है ये स्टॉक हो जाएगा, आप देखेंगे। और ये लेवल्स आते हैं आपके दो 2011 2013 के लेवल्स, ये आपके सामने लेवल्स हैं और ये अराउंड आप उधरी की तरफ है, यानी कि 65.60 पहला हाई है ये 2013 का, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो हाई, जो आपका 52 वीक हाई बना था अभी, यानी 69 के अराउंड 69 60 70 के बीच का जो एक जो वैल्यू है वो यहाँ पर ना, वो आपका 2011 का है। तो इनको निकालना आसान नहीं है और अगर नहीं निकाले ना तो फिर यहाँ से गिरावट फॉल हो जाएगा, और अगर निकाल दिए तब तो यहाँ पर तैयारी है, फिर तो यहाँ पर 80 85 के लेवल्स जो हैं वो यहाँ पर आने के लिए तैयार हैं। ऐसे में क्यू फोर भी आपका आ रहा है, ऐसे में आपका इलेक्शन भी है, और ऐसे में अगर आपका प्राइवेट बैंकिंग के नंबर्स आना स्टार्ट हो गए अच्छे, जो कि मार्जिनल बेसिस पर, तो आपको यहाँ पर जो है और ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रॉन्गनेस देखने को मिलेगी बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अंदर। ऐसे में हो सकता है क्यू फोर से पहले ही यहाँ पर जो है आपका 85 तक का जाना हो जाए। तो अभी देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ये मत सोचिएगा कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र अगर बाकी कोई स्टॉक परफॉर्म कर जाए, ठीक है ना, जैसे सेंट्रल बैंक अच्छा परफॉर्म कर जाए बीच दिन में, या पंजाब सिंध बैंक कर जाए, या कोई और बैंक कर जाए परफॉर्म, और आपके पास बैंक ऑफ महाराष्ट्र रखा हो, आप ये मत सोचिएगा कि मैंने बहुत ही ख़राब स्टॉक ले रखा है, बहुत ही एक डिसेंट यहाँ पर जो है ना स्टॉक आपने ले रखा है। अब ऐसे में कोई ज़्यादा परफॉर्म करता है, कोई ख़राब परफॉर्म करता है, ऐसे में स्टॉक को हटाया नहीं जाता। तो ध्यान रखिएगा, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की क्वालिटी मैं ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ, आज की बात नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे ना 2023 मार्च का, अब आपका एनुअल नंबर आना है, एनुअल नंबर जो कि मैं लगातार आपसे कह रहा हूँ कि इस अब, ये लमसम मई में आएगा आपका क्यू फोर के नंबर, इसके साथ साथ एनुअल नंबर पूरे साल का। यहाँ पर आप इंटरेस्ट अर्न देखोगे तो पंद्रह हज़ार आठ सौ अट्ठानवे करोड़ का जो आपका पूरे साल का 2023 का यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल रहा है इंटरेस्ट अर्न, वो आप इस क्यू वन, दो और तीन, ये तीन क्वार्टर का मिला दीजिए ना, तो हम इसके आसपास आ गए। पंद्रह हजार सत्ताईस करोड़ रुपए का इंटरेस्ट अर्न हम तीन क्वार्टर में कर चुके हैं और क्यू फोर के जुड़ते ही हम अराउंड उन्नीस से बीस हजार करोड़ का इंटरेस्ट अर्न करेंगे इस साल, यानी 2024 मार्च तक। तो आप सोचिए कि क्वालिटी जो है ना वो बढ़ती जा रही है, लगातार आपकी जो वैल्यूएशन है वो निखरेगी। बाकियों के कंपैरिजन में आप काफ़ी कम वैल्यूएशन पर स्टैंड कर रहे हैं। अब आप नेट एनपीए देख देंगे तो आपके सामने कोई टिकेगा ही नहीं। दूसरी बात भैया देखिए, क्वालिटी के साथ रहिए, कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए। 12.65 के अराउंड आपका यहाँ पर जो है पी रेशियो आ चुका है। बाकियों के कंपैरिजन जो सौ रुपए से अंडर बैंक हैं, पीएसयूज की बात कर रहा हूँ, उनमें ये नंबर वन बैंक आती है, नंबर बैंकिंग स्टॉक आता है bank of maharashtra. तो इसको छोड़ना नहीं है आसानी से। आप ऐसा नहीं है कि आप यूको में शिफ्ट करने की सोच लीजिए, या उनके पी रेशियोज ऑलरेडी बहुत हाई है और नंबर्स क्यू थ्री में ऐसे आए नहीं है। bank of maharashtra अच्छा परफॉर्म किया, क्यू फोर अच्छा परफॉर्म करेगा, यहाँ पर आपको जो है सस्तापन और बढ़ता हुआ दिखेगा। एक और बात, प्राइस टू बुक वैल्यू की बात हम कर रहे थे, लगातार हम प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करते हैं। क्या bank of maharashtra price to book value के कंपैरिजन, आप बाकी कंपैरिजन देखेंगे, क्या महँगा नहीं है? बिल्कुल महँगा है, बिल्कुल महँगा है। लेकिन एक चीज़ महँगे होने से सारी चीज़ें खराब नहीं हो जाती। आप देखेंगे इंटरेस्ट अर्न बढ़िया है, आप देखेंगे प्रॉफिटेबिलिटी बढ़िया है, आप देखेंगे net NPA point twenty five percent है, बता दो किसके हैं, ठीक है ना। नेट इंटरेस्ट मार्जिन बेहतरीन है, कासा और सब कुछ यहाँ पर जो है बेहतरीन ही है। तो आपके पास बसती नहीं है कोई और दूसरी चॉइस इसके अराउंड। एंड इवन यहाँ पर जो है LIC mutual fund Nifty mid cap hundred ETF, अब यहाँ पर शुरुआत हो चुकी है, LIC के ईटीएफ ने खरीदारी करना शुरू कर दिया और ये आपका मार्च का डेटा है, 1.51 करोड़ का यहाँ पर जो है वैल्यू है और दो लाख बयालीस हज़ार छप्पन शेयर्स यहाँ पर बाई करें। तो LIC ने शुरुआत कर दी। अब या आप ये सोचिए कि LIC ने किस प्राइस पर बाई किए होंगे। ये अराउंड आपका जो है मार्च से अप्रैल का अगर आप देखोगे 50 से, अ, 60 के अराउंड ही रहा है ये स्टॉक। अब ये यहाँ पर ना इस भाव पर इन्होंने लिया होगा इसके बीच में, तो ये एक अच्छी बात है। और ये डेटा आप देखेंगे आज अप्रैल 5 है, ये 10 अप्रैल तक देखिएगा, बिग डेटा आपके सामने bank of maharashtra का आ सकता है। एंड लास्ट देखिए, क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ है नहीं बिल्कुल भी।
और चाहे आप जितना भी, मैं तो ऑलरेडी कहता हूँ आप स्टडी खुद करिए ये सारी चीज़ें। सौ रुपये के नीचे जितनी भी पीएसयू बैंक है सब उठा के देख लीजिए, बैंक ऑफ महाराष्ट्र जैसा नहीं मिलेगा। डिसेंट स्टॉक है, डिसेंट नंबर्स, डिसेंट क्वालिटी, हर चीज़ बढ़िया है। थोड़ा सा महंगापन है बट वो सस्तापन हो जाएगा अच्छे नंबर के बदौलत, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है। फिलहाल अगर आप देखें तो चार्ट पर क्या है, देखिए यहाँ पर ना काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। आपको अगर आपने एक महीने या दो महीने के लिए ख़रीद रखा है, या आपने छः महीने के लिए ख़रीद रखा है, ठीक है, या आपने लंबे नज़रिए के लिए खरीद रखा है कि भैया दो साल तो होल्ड करनी है, दो या तीन साल होल्ड करना है, क्या करें? देखिए मैं छः महीने और एक महीने की बात करता हूँ सबसे पहले। और यहाँ पर ना एक महीने या कुछ टाइम के लिए अगर आपने ले रखा है, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है आपका अराउंड यहाँ पर सिक्सटी थ्री, 63 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो किसी ने अगर एक महीने के लिए लेना है या एक वीक के लिए लेना है तो ये एक अच्छी जगह लग रही है 63 या 62, इस रेंज को आप ध्यान रखिए, ये एक रुपये की रेंज, ये काफ़ी सपोर्टिंग रेंज होने वाली। अगर ये टूटेगा तो फिर स्टॉक कहीं ना कहीं टूट सकता है, सिंपल सी बात है। आसान नहीं है ये 2011 2013 की लेवल निकालना, ध्यान रखिएगा, हम उन्हीं की तरफ है बिल्कुल। तो सटीक काम, काम करना पड़ेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर अगर आपने थोड़े और टाइम ले लिया है, दो तीन चार महीने के लिए, तो भैया यहाँ पर ना बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है 57, सत्तावन रुपये का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ अगर स्टॉक आपको देखने को मिले तो एक बार को यहाँ से घूमने की ज़रूर कोशिश करेगा, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। यहीं से आपको ब्रेकआउट इस बार मिला भी, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो है थोड़े से लंबे टाइम के लिए ले रखा है, तो मुझे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ चौवन रुपये का लेवल नज़र आता है। 54, 53 के लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे बैंक ऑफ महाराष्ट्र में। और आप देखिएगा कि यहाँ पर ना इतना आसान नहीं है टूटना, ठीक है ना। वो क्यू फोर ही सब कुछ करेगा। क्यू फोर अगर बिगड़ेंगे तो सिंपल सी बात है, कोई भी स्टॉक टूट जाएगा, सीधी सी बात है। बट यहाँ पर अगर आप देखेंगे लंबे नजरिए के लिए है ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे में आप जो, जो ये लेवल्स देख रहे हैं ना, मेरे ख्याल से लेवल्स को छोड़ो, एक लंबे नजरिए के लिए होल्ड करो, एक यहाँ पर स्ट्रेटजी बना के काम करो, ज़्यादा बेहतर, ठीक है ना। एक क्वालिटी आपको मिल रही है तो लंबे नज़रिए में ना ये पास और दूर के जो लो-, ये लेवल्स हैं वो ना वॉच करो। जब हमें पता है कि क्वालिटी है स्टॉक के अंदर, बाय चांस मार्केट बुरी तरीके से गिरा, ठीक है ना, बुरी तरीके से गिरा, स्टॉक बड़ा प्रेशर बना, ठीक है, एक दो दिन प्रेशर बना, आपके स्टॉप लॉस सेट हो गया, आप एक लंबे नजरिए के लिए सोच रहे थे, स्टॉप लॉस सेट हो गया, लो भैया यहाँ पर मार्केट कवर हुआ, स्टॉक भी कवर हो गया। ऐसे में आपकी पोजीशन यहाँ पर जो है ना लूज हो जाएगी। तो मेरा मानना यही है कि जब आपको भरोसा है लंबे नज़रिए से, तो उसमें जब भी 10-20% की गिरावट आती है एवरेज करना चाहिए।
सीधी सी बात है, एवरेज करना चाहिए। जब क्वालिटी हमारे साथ है, जब क्वालिटी खराब होती है तब वो लेवल्स लेके चलते हैं कि अरे नहीं नहीं नहीं, अब तो लेवल बहुत ज़रूरी है। सीधी सीधी सी बात। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। इन लेवल्स पर ध्यान दीजिएगा और लंबे नज़रिए में देख रहे हैं तो थोड़ा सा स्ट्रेटजी बना के काम करिए, ज़्यादा बेहतर। तो एक बार आप भी स्टडी कर लीजिए इन लेवल्स पर, बाकी अपने ब्रोकर एडवाइस से सलाह ले लीजिएगा। और आपका कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।